हेलो दोस्तों, welcome to my channel technical Anshu. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने इंस्टाग्राम अकाउंट के लिंक को कॉपी कैसे करें। तो वीडियो पे नए हैं तो वीडियो पे एक लाइक कर लें, चैनल पे सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले आपको अपने इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो जैसे आप अपने इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो इसमें जो नीचे अपना फ़ोटो का जो आइकन दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो इसमें आपको जो ये दिखाई दे रहा है एडिट प्रोफाइल, जैसे ये देखिए जो एडिट प्रोफाइल का जो ऑप्शन आ रखा है यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ऐसा कुछ इंटरफेस आपके सामने ओपन होके आएगा। इसमें आपको एक आपका जो नेम है वो शो करेगा, एक यूज़र नेम शो करेगा। तो आपको जो नीचे वाला यूज़र नेम है यहाँ पे आपको क्लिक करना है, जैसे इस वाले नेम पे। तो यूज़र नेम पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो इसमें आपके सामने ऐसे ये शो करेगा। तो इस पर आप टैप करेंगे तो इसको आप कॉपी कर लें यहाँ से। तो जैसे कॉपी करने के बाद यहाँ से आपको बैक हो लेना है डायरेक्टली। बैक होने के बाद आपको अपने क्रोम ब्राउज़र या फिर गूगल एप्लीकेशन में आपको एंटर कर लेना है। तो जैसे मैं यहाँ गूगल में एंटर कर ले रहा हूँ, तो गूगल में एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है। जैसे मैं यहाँ स्क्रीन पे अलग से दे भी दे रहा हूँ जो नेम सर्च करना है, यहाँ पे आपको लगाना है H double T P double dot, फिर आपको यहाँ से डबल स्लैश देना है, फिर यहाँ से इंस्टाग्राम डॉट कॉम लिख देना आपको, इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम डॉट कॉम। ये लगाने के बाद आपको एक स्लैश दे देना है। एक स्लैश देने के बाद जो आपने अपना यूज़र नेम जो कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे आप जैसे इसको पेस्ट कर देते हैं तो यहाँ पे आपका जो लिंक है वो बनके रेडी हो चुका है। देखिए यहाँ पे आप सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद ये देखिए आपको डायरेक्ट आपके इंस्टाग्राम अकाउंट में ये देखिए एंटर करवा दे रहा है। तो इसको अब आप कॉपी कैसे करना है वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। जैसे यहाँ से आप बैक होंगे तो बैक होने के बाद यहाँ पे गूगल पे चले आना है। तो यहाँ पे आने के बाद आपको इस पर एक बार टैप कर लेना है। टैप करने के बाद ये देखिए ऑप्शन आ चुका है ओपन कट कॉपी। तो कॉपी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। तो जैसे यहाँ पे कॉपी कर लेंगे तो आपका जो लिंक है वो कहीं भी आप शेयर कर सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ से आपको कॉपी हो चुका है तो आप कहीं भी शेयर करना चाहते हैं तो शेयर कर सकते हैं। तो ऐसे आप भी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक अगर कॉपी करना चाहते हैं तो ऐसे कॉपी कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो वीडियो पे एक लाइक नहीं किया है तो वो लाइक कर लें, चैनल पे सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।